जय माता रानी दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने चैनल Radha Krishna Official में। उम्मीद करती हूँ आप लोग बहुत अच्छे होंगे। तो ये बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय श्री विष्णु जरूर लिखिएगा। तो चलिए दोस्तों, आज के वीडियो में हम जानेंगे आमलकी एकादशी के बारे में कि साल 2024 में कब है, तिथि कब से शुरू हो रही है, कब समाप्त हो रही है, पारण का शुभ मुहूर्त क्या रहेगा, दसवीं तिथि के दिन हमें कौन-कौन से कार्य करने चाहिए और क्या-क्या खाना चाहिए, क्या नहीं खाना चाहिए, एकादशी के दिन हमें क्या खाना चाहिए, पारण के दिन का शुभ मुहूर्त क्या रहेगा, पारण के दिन हमें क्या खा करके अपना व्रत खोलना चाहिए। तो दसवीं तिथि से लेकर के और पारण तक का संपूर्ण नियम विधि आज एक ही वीडियो में जानेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करती हूँ देर ना करते हुए। तो सबसे पहले बता दूँ कि फाल्गुन मास के शुक्ल पक्ष की एकादशी का बहुत ही विशेष महत्व होता है। इस एकादशी को आमलकी रंग भरी एकादशी के नाम से भी जाना जाता है। आमलकी एकादशी के दिन भगवान श्री हरि विष्णु के साथ साथ भोलेनाथ और माता पार्वती की पूजा की जाती है। आज के दिन जो है ना, इस दिन भगवान भोलेनाथ और माता पार्वती को काशी विश्वनाथ की मंदिर में विशेष श्रृंगार किया जाता है और विशेष पूजा किया जाता है, क्योंकि आज ही के दिन भगवान भोलेनाथ माता पार्वती को अपनी प्रेम नगरी काशी में लेकर के आए थे, तो उस दिन उनका पूजा विशेष किया जाता है।
और
इस दिन भगवान विष्णु और आंवले के पेड़ की भी पूजा की जाती है। अब बता देती हूँ कि इस एकादशी को हम लोग आमलकी एकादशी क्यों कहते हैं, रंग भरी एकादशी क्यों कहते हैं। तो बता दूं कि आंवले का एक जो नाम होता है ना, वो आमलकी भी है, इसीलिए इस एकादशी को आमलकी एकादशी कहते हैं। और बता दूं कि काशी में रंगों का जो त्यौहार होली है ना, रंग भरी एकादशी से ही शुरू हो जाती है और लगातार छः दिन तक चलता है। इसी दिन ऐसा मान्यता है कि भगवान भोलेनाथ और माता पार्वती जो गौना करा करके पहली बार अपनी प्रेम नगरी में आए थे, तो उस दिन उनके देवगण जो भी थे उनके रंग बिरंगे फूलों से स्वागत किए थे, रंग गुलाल ये सब उड़ाए थे, इसीलिए इस एकादशी को रंग भरी एकादशी भी कहते हैं। आमलकी एकादशी के दिन भगवान विष्णु, माता लक्ष्मी, भोलेनाथ, माता पार्वती और आंवला के वृक्ष की पूजा करने का विशेष विधान है, क्योंकि इस दिन जो है ना वो सृष्टि के आराध्य में आंवला की उत्पत्ति हुई थी। तो आंवला श्री हरि विष्णु भगवान को अत्यंत ही प्रिय है। इसको स्मरण करने से गौदान का फल मिलता है और इसको स्पर्श करने से दो गुना फल मिलता है और आंवला के फल खाने से तीन गुना फल की प्राप्ति होती है। क्यों? क्योंकि आंवले के मूल भाग में श्री विष्णु भगवान, ऊपरी भाग में श्री ब्रह्मा जी, ताने में रुद्र, सखा में मुनिगण, टहनियों में देवता और पता में वसु, फूल में मारुतिगण और फलों में समस्त प्रजापति वास करते हैं। इसीलिए सभी पापों को हरने वाला परम पूज्य आंवला का वृक्ष है। तो इस दिन आंवले के पेड़ के नीचे बैठ करके श्री हरि विष्णु भगवान के पूजा या मंत्रों का जाप करने से एक हजार गौ दान करने का पुण्य प्राप्त होती है। अब चलिए जान लेते हैं कि एकादशी तिथि कब से शुरू हो रही है और कब समाप्त हो रही है। तो बता दूं कि एकादशी तिथि शुरू हो रही है 19 मार्च को, दिन है मंगलवार, मध्य रात्रि में बारह बज के तेईस मिनट ए एम में शुरू होगा और समाप्त होगा 21 मार्च को गुरुवार के दिन सुबह में दो बज के तेईस मिनट पर समाप्त हो जाएगा। तो बता दूं कि इस बार 2024 में जो एकादशी का व्रत रखना है 20 मार्च को रखना है, दिन है बुधवार। तो इस दिन सुबह से लेकर के सूर्योदय से लेकर के और शाम तक पूरे दिन एकादशी तिथि है, तो इसलिए 20 मार्च को एकादशी का व्रत रखा जाएगा। आप लोग आमलकी कह लीजिए, रंग भरी एकादशी, मतलब जिस नाम से जानते हैं, तो वो एकादशी का व्रत हमें 20 मार्च को रखना है, दिन है बुधवार। तो बता दूं कि जो लोग एकादशी का व्रत रखते हैं वो अपने नियमों का पालन दसवीं तिथि से ही करते हैं, यानी कि 19 मार्च को उन्हें दसवीं तिथि के नियमों का पालन करना है। दसवीं तिथि के दिन भी सुबह में जल्दी उठिए, स्नान करके साफ स्वच्छ वस्त्र धारण करके अपने घर के मंदिर में पूजा पाठ कर लीजिए और आंवले के वृक्ष का पूजा कर लीजिए। आंवले के वृक्ष के पास में दीपदान जरूर कीजिएगा। उसके बाद उस दिन शुद्ध और सात्विक भोजन कीजिएगा। लहसुन, प्याज, मांस, मदिरा ये सब का सेवन नहीं करना है और दसवीं तिथि से ही ब्रह्मचर्य का पालन करना है। दसवीं तिथि के दिन चावल नहीं खाया जाता है, मसूर का दाल नहीं खाया जाता है, साग नहीं खाया जाता है, बैगन से तो एकादशी का बैर ही है तो बैगन नहीं खाया जाता है, मूली नहीं खाया जाता है। तो ये सब सामान हमें दसवीं तिथि से ही नहीं खाना है। और दसवीं तिथि के दिन रात में भी भोजन नहीं किया जाता है और उस दिन रात्रि में नमक का सेवन नहीं किया जाता है। दसवीं तिथि के दिन आप लोग सुबह में सेंधा नमक खा सकते हैं, लेकिन रात में नमक नहीं खाया जाता है। और एकादशी तिथि के दिन कुछ भी नहीं खाया जाता है, एक बार वही फलाहार किया जाता है दोपहर के समय में। तो बता दूं कि एकादशी के दिन आप लोग बुध बुधवार के दिन 20 मार्च को आप लोग सुबह में जल्दी उठ जाइएगा, अपने नित्य कर्मों से निमित्त होकर के स्नान कर लीजिएगा, साफ स्वच्छ वस्त्र धारण कर लीजिएगा। उस उसके बाद भगवान विष्णु, माता लक्ष्मी, भोलेनाथ और माता पार्वती का पूजा उस दिन जरूर करनी चाहिए। साथ में आंवला के वृक्ष का पूजा भी जरूर कीजिएगा।
और उस दिन भगवान के भोग में आप लोग आंवला ज़रूर चढ़ाइएगा। और आप लोग एकादशी के दिन अनाज छोड़ करके आप फल का भोग लगाइएगा और जिस चीज़ का भी भोग लगाइएगा उसमें तुलसी पत्र ज़रूर डालिएगा, क्योंकि श्री हरि विष्णु भगवान का जो भोग होता है ना, वो तुलसी पत्र के बिना अधूरा माना जाता है। तो इसलिए कभी भी भोग में तुलसी पत्र ज़रूर डालना चाहिए श्री हरि विष्णु भगवान के भोग में। और बता दो कि इस दिन श्री हरि विष्णु भगवान, लक्ष्मी जी, भोलेनाथ और माता पार्वती को तो आप लोग गुलाल चढ़ाइएगा ही, क्योंकि ये रंग भरी एकादशी है। बाकी आपके घर के मंदिर में जितने भी देवी देवता है सब किसी को उस दिन गुलाल चढ़ाइएगा, क्योंकि बहुत ही अच्छा माना जाता है। ये रंग भरी एकादशी है तो ज़रूर चढ़ाना चाहिए। और बता दूं कि एकादशी वाले दिन आपको कोई भी पाप वाला काम नहीं करना है। इस दिन किसी का अपमान भी नहीं करना है, किसी के चुगली नहीं करना है, किसी से झगड़ा लड़ाई नहीं करना है, ना ही किसी पशु पक्षी को हमें मारना है व्रत के दिन, क्योंकि ये जो व्रत है ना वो पाप नाश करने वाला व्रत माना जाता है। सभी पापों को नाश करने वाला व्रत माना जाता है। अपने प्रायश्चित के लिए इस एकादशी का व्रत रखा जाता है। तो और बता दूं कि एकादशी के व्रत के प्रभाव से हमारे सारे पाप नष्ट हो जाते हैं। तो इसीलिए हमें कोई भी मतलब कि एकादशी के दिन पाप नहीं करना है। और ये जो व्रत है ना वो केवल हम अपने लिए रखते हैं, बाकी सब व्रत है तो अपने आप पति के लिए, बेटे के लिए रखती हैं, लेकिन एकादशी का जो व्रत है वो हम अपने लिए रखते हैं, अपने मोक्ष की प्राप्ति के लिए रखते हैं। और एकादशी के दिन ध्यान रखें कि तुलसी जी में जल मत डालिएगा, अक्षत मत चढ़ाइएगा, क्योंकि तुलसी जी भी श्री हरि विष्णु भगवान के लिए एकादशी का व्रत रखती है। तो इस बात का आप लोग ध्यान रखिएगा। भोग के लिए तुलसी पत्र आप लोग पहले ही तोड़ करके रख लीजिए, और नहीं तो जो पेड़ के नीचे में गिरा है वो उठा करके रख लीजिएगा भोग में डालने के लिए। तो इस बात का आप लोग खास करके ध्यान रखिएगा। और एकादशी के दिन सुहागिन महिला बाल नहीं धोएगी। तो ये सब क्लियर हो गया। अब चलिए अगला बात बता देती हूँ कि जो भी लोग एकादशी का व्रत रखते हैं तो उन्हें उस दिन नहीं सोना चाहिए। इस पर एक मैं कथा डालूंगी, आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, आप लोगों को कथा सुनने को मिलेगा। तो एकादशी के दिन नहीं सोया जाता है। अगर आपका स्वास्थ्य सही नहीं है, बहुत तेज नींद लग रही है, चाहे इमरजेंसी है, उस स्थिति में आप चाहे तो सो सकते हैं। तो वो भी सोते समय अपने आंचल में पाँच या सात तुलसी पत्र बांध करके ही सोइएगा। और जेंट्स लोग हैं तो अपने पॉकेट में तुलसी पत्र पाँच या सात डाल करके सो जाएंगे। एक और ज़रूरी बात तो देखिए, अगर आप व्रत रखती हैं, चाहे वो एकादशी का व्रत हो या कोई भी अगर व्रत रखती हैं, तो उस दिन अगर हो सके तो ज़्यादातर कोशिश करें कि दातुन से मुंह धोए। लेकिन अगर आपको दातुन नहीं मिलता है तो आप पहले से जो ब्रश से ब्रश करते हैं उस ब्रश से मत कीजिएगा।
अपने लिए नया ब्रश, नया जीभा खरीद लीजिएगा, क्योंकि जो पुराना वाला ब्रश होता है ना, हम उसी से कितने लोग नॉनवेज भी खाते हैं तो उसी ब्रश से ब्रश करके रोज़ का पूजा तो कर लेते हैं, चल जाता है, लेकिन व्रत वाले दिन नहीं करना चाहिए, क्योंकि उसी से मांस वांस खाए रहते हैं तो उसी से ब्रश करते हैं, लहसुन प्याज खाते हैं तो उसी से ब्रश करते हैं। तो व्रत वाले दिन उस ब्रश को मुंह में ना डालें, ना ही पारण के दिन, ना ही व्रत के दिन और ना ही नहाए खाए के दिन। तो इस बात का आप लोग ध्यान रखिएगा, ये गलती तो बिल्कुल भी मत कीजिएगा। अब चलिए जान लेते हैं कि द्वादशी तिथि कब से शुरू हो रही है और कब समाप्त हो रही है। तो बता दूं कि द्वादशी तिथि शुरू होगा 21 मार्च को, दिन है गुरुवार, सुबह में दो बज के तेईस मिनट से शुरू होगा और ये द्वादशी तिथि समाप्त होगा 22 मार्च को, दिन है शुक्रवार, सुबह में चार बज के चौवालीस मिनट पर समाप्त हो जाएगा। अब चलिए जान लेते हैं पारण का शुभ मुहूर्त, क्योंकि एकादशी का जितना महत्व एकादशी का व्रत करना होता है ना, उतना ही महत्व एकादशी के पारण का होता है, क्योंकि शुभ मुहूर्त में पारण करने से एकादशी के सभी पुण्य फल की प्राप्ति होती है। तो इसलिए पारण का भी विशेष करके ध्यान रखना चाहिए कि हमें जिस टाइम पे पारण करना है उसी टाइम पर, चाहे आपका खाना रेडी हो ना हो, एक तुलसी पत्र और गंगा जल भगवान के चरणामृत डालकर भी अपना पारण व्रत खोल सकते हैं, लेकिन शुभ मुहूर्त में ही खोलिएगा, क्योंकि एकादशी का जो व्रत है वो द्वादशी में ही किया जाता है। तो पारण का शुभ मुहूर्त बता दूं तो पारण का जो शुभ मुहूर्त रहेगा वो 21 मार्च को, दिन है गुरुवार, सुबह में आठ बज के पाँच मिनट से लेकर के और नौ बज के पैंतालीस मिनट तक। तो आप लोग कोशिश करें कि 10 बजे से पहले पहले आप लोग पारण कर लें। और जो भी भोग भगवान को लगाए हैं द्वादशी के दिन, तो उस भोग को उठा करके आप प्रसाद के रूप में पहले उसको मुख में डाल लीजिएगा। इसके बाद आप लोग शुद्ध और सात्विक भोजन करके फिर अपना एकादशी का व्रत खोलिएगा। और एक बात और बता दूं कि फाल्गुन शुक्ल पक्ष की द्वादशी को गोविंद द्वादशी के नाम से भी जाना जाता है और द्वादशी के दिन भगवान श्री कृष्ण की पूजा जरूर करनी चाहिए। तो जो भी भक्त गोविंद द्वादशी का उपवास रखते हैं उन्हें भगवान श्री कृष्ण की कृपा से उन्हें अंत में मोक्ष की प्राप्ति होती है। बता दूं कि आमलकी एकादशी के पहले कथा के अनुसार जगत के पालनहार भगवान श्री विष्णु की कृपा से सृष्टि के आरंभ में ही आंवले के वृक्ष की उत्पत्ति हुई थी। श्री विष्णु जी के नाभि से ब्रह्मा जी की उत्पत्ति हुई थी। एक बार ब्रह्मा जी के मन में आया कि अपने बारे में जानने की बहुत ज़्यादा उन्हें जिज्ञासा उत्पन्न हुई, तो वो कि वो कौन है, उनका जन्म कब हुआ।
और उनका जन्म कैसे हुआ था। इसी सभी बातों को जानने के लिए ब्रह्मा जी के मन में बहुत ज़्यादा जिज्ञासा हुआ। तब ब्रह्मा जी ने अपनी जिज्ञासा को शांत करने के लिए परम ब्रह्म की कठोर तपस्या शुरू किया। तब पर ब्रह्म ब्रह्मा जी की तपस्या से प्रसन्न होकर के पर ब्रह्म विष्णु जी प्रकट हुए और अपने सामने साक्षात श्री विष्णु जी को देख करके ब्रह्मा जी की आंखों से खुशी के आंसू आने लगे। तब ब्रह्मा जी के भक्ति भावना से श्री विष्णु जी बहुत प्रसन्न हुए। तब ब्रह्मा जी के आंसुओं से ही आंवला का वृक्ष का उत्पन्न हुआ। तब से श्री विष्णु जी ने ब्रह्मा जी से कहा कि आपके आंसुओं से उत्पन्न हुआ ये आंवला का जो वृक्ष है ना, वो आंवला मुझे बहुत ही प्रिय रहेगा। और जो भी व्यक्ति आमलकी एकादशी का व्रत करेगा, आंवला का पूजा करेगा, उसके सभी पाप नष्ट हो जाएंगे और उसे अंत में वैकुंठ धाम की प्राप्ति होगी। तो इसीलिए सभी को आमलकी एकादशी का व्रत जरूर करना चाहिए। तो उम्मीद करती हूँ कि आप लोगों को आमलकी एकादशी से संबंधित संपूर्ण जानकारियाँ मिल गई होगी। तो ये वीडियो मेरा यहीं तक का था। कैसा लगा ये वीडियो आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा, जिससे मेरे वीडियो का नया नोटिफिकेशन आप सभी के पास में सबसे पहले पहुंचे। और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, क्योंकि आपके एक लाइक से मुझे बहुत ही मोटिवेट मिलता है। तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और वीडियो को शेयर कर दीजिएगा, ताकि हर कोई आमलकी एकादशी के बारे में दसवीं तिथि से लेकर के और द्वादशी तिथि तक का संपूर्ण नियम विधि जान ले। तो चलिए दोस्तों, मिलती हूँ अगले वीडियो में किसी नए वीडियो के साथ में। तब तक के लिए नमस्कार।